Welcome to BPSC maker. आज है 24 march 2021 और 24 march 2021 से बिहार करंट अफेयर्स और साथ ही राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं सहित जितने भी करंट अफेयर्स बनेंगे वो सभी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ये वीडियो आपके लिए BPSC सहित Bihar SSC, Bihar SI, ESI, cdpo अन्य वो सभी परीक्षाएं जो खास करके बिहार में आयोजित होती है, सभी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इस श्रृंखला के जितने वीडियो चैनल पर अपलोड होते हैं सभी को देखिए, इससे आपके करंट अफेयर्स की तैयारी काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो जाएगी। मैंने वीडियो का प्लेलिस्ट अरेंज किया है चैनल पर, आप चाहिए सभी वीडियो को देखिए और इसका पीडीएफ डाउनलोड जरूर कीजिए। ठीक है, चलिए पिछले वीडियो में जो मैंने आपसे प्रश्न पूछा था कि हाल ही में बिहार के किस जिले में कम उम्र के अपराध करने वाले बच्चों के लिए प्लेस ऑफ सेफ्टी बनेगा, ये प्रश्न मैंने पिछले वीडियो में आपसे पूछा था। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सहरसा में ये प्रस्तावित है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। चलिए पहला प्रश्न यहाँ पे देखेंगे और मैं आपको बता दूं कि जितने भी प्रश्न यहाँ पे हैं सभी प्रश्न आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर आप घर बैठे बिहार में आयोजित होने वाले किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी में लगे हैं तो हमारे इस चैनल के साथ जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइए। ठीक है, यहाँ पे मैं सही प्रश्न बताऊंगा और इनसे रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण फैक्ट होंगे उन्हें भी यहाँ पे डिस्कस करूंगा। तो आपको पूरा वीडियो देखना है और वीडियो के अंत में पूछे गए प्रश्न का आपको आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। ठीक है, तो पहला प्रश्न है कि हाल ही में बिहार में निम्नलिखित में से किस स्थान पर पॉपुलेशन रिसर्च सेंटर बनाने की घोषणा की गई है? बिहार में निम्नलिखित में से किस स्थान पर पॉपुलेशन रिसर्च सेंटर बनाने की घोषणा की गई है? इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पटना में। हाल ही में पटना विश्वविद्यालय में केंद्र सरकार द्वारा 6.9 करोड़ रुपए की लागत से पॉपुलेशन रिसर्च सेंटर बनाए जाने की घोषणा की गई है। ये ध्यान रखिएगा, पटना विश्वविद्यालय में। ठीक है, इसके बाद है जिससे रिसर्च सेंटर बनाए जाने के बाद पॉपुलेशन रिसर्च को लेकर शोध कार्य में तेजी आएगी। तो आपको यहाँ पे ध्यान ये रखना है कि ये पटना के पटना मतलब बिहार के पटना विश्वविद्यालय में ये प्रस्तावित है और इसका जो लागत आएगा इसमें रिसर्च सेंटर बनाने में ये 6.9 करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया जाएगा। ये केंद्र सरकार की मदद से तैयार किया जाएगा। ठीक है, ये राज्य सरकार के द्वारा नहीं बल्कि केंद्र सरकार के द्वारा ये तैयार किया जाएगा। अभी हाल ही में ऐसी घोषणा की गई है। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है पटना विश्वविद्यालय। अब यहाँ पे बात आई है बिहार की, तो बिहार से रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण फैक्ट आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उन्हें एक बार रिवाइज कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि बिहार की राजधानी है पटना, सभी जानते हैं। राज्यपाल वर्तमान में है फागू चौहान, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, राजकीय पक्षी गौरैया, राजकीय पशु बैल, राजकीय वृक्ष है पीपल, राजकीय फूल है गेंदा और यहाँ का जनसंख्या घनत्व जो है यह है 1106 वर्ग किलोमीटर और क्षेत्रफल है चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। और उसके बाद राज्यभाषा जो है प्रथम राजभाषा हिंदी है, जबकि द्वितीय राजभाषा यहाँ की जो है ये उर्दू है, इसे भी ध्यान रखिएगा। और विधान परिषद की 75 सीटें हैं और विधानसभा की 243 सीटें, राज्यसभा की 16 तथा लोकसभा की 40 सीटें बिहार में है। ये मैप में बिहार की स्थिति है, ये आपको ध्यान रखना है। और ये बिहार का राजकीय चिन्ह है जो कि दो स्वास्तिक के बीच में एक बोधि वृक्ष, ये बिहार का राजकीय चिन्ह है। तो इतनी सारी महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन को आपको ध्यान रखना है। चलिए उसके बाद बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न पे। दूसरा प्रश्न के हाल ही में कैच द रैन जल शक्ति अभियान निम्नलिखित में से किसके द्वारा शुरू की गई है? कैच द रैन जल शक्ति अभियान किसके द्वारा शुरू किया गया है?
तो अभी इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा ये हो जाएगा नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व जल दिवस के अवसर पर जल शक्ति अभियान कैच द रेन कैंपेन को वर्चुअल माध्यम से शुरू किया। इस अभियान का नारा है जहां भी जहां भी गिरे जब भी गिरे वर्षा का जल एकत्र करें। ये इसका मतलब अभियान का नारा है, जो कि अभियान का नाम है कैच द रेन. तो इसे आपको ध्यान रखना है, ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। इस अभियान का नारा है जहां भी गिरे जब भी गिरे वर्षा का जल एकत्र करें। ठीक है, अभी हाल ही में इसका वर्चुअल रूप से नरेंद्र मोदी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। अब यहाँ पे मैं आपको एक बात बता चुका हूँ कि जल दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है। प्रत्येक वर्ष यहाँ पे देखिए ये जो उद्घाटन किया गया, मतलब ये जो अभियान शुरू किया गया, ये जल दिवस के अवसर पर शुरू किया गया। तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है। आपको इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि जल दिवस कब मनाया जाता है। अगर आप हमारे रेगुलर व्यूअर हैं, इस श्रृंखला के करंट अफेयर्स को देखते हैं, तो आपको ये बात पता होगा। आप कमेंट करके मुझे बताइए कि प्रत्येक वर्ष विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है। अब यहाँ पे बात आई थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की। एक बार मैं आपको बता दूं, प्रधानमंत्री मोदी से जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो ये ध्यान रखिए। प्रधानमंत्री का जो पूरा नाम है ये है नरेंद्र दामोदर दास मोदी। इनका जन्म हुआ था 17 सितंबर 1950 को और ये 26 मई 2014 से लगातार दूसरी बार भारत के प्रधानमंत्री बने हैं, ये आपको ध्यान रखना है। साथ ही ये वाराणसी से लोकसभा सांसद भी चुने गए हैं और वे भारत के प्रधानमंत्री पद पर आसीन होने वाले स्वतंत्र भारत में जन्मे प्रथम व्यक्ति हैं। ये काफी महत्वपूर्ण फैक्ट है, ये आप ध्यान रखिएगा। और इससे पहले 7 अक्टूबर 2001 से 22 मई 2014 तक गुजरात के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। ठीक है, प्रधानमंत्री मोदी भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी कि आरएसएस के सदस्य हैं, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए उसके बाद बढ़ेंगे अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है कि हाल ही में 22 मार्च को बिहार ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। अभी हाल ही में बिहार का स्थापना दिवस मनाया गया, तो यहाँ पे प्रश्न है कि ये कौन सा स्थापना दिवस था? इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 109वां स्थापना दिवस था। इसके बारे में आपको डिटेल में बता दूं कि हाल ही में 22 मार्च को बिहार अपना 109वां स्थापना दिवस मनाया है। 22 मार्च 1922 के दिन बिहार बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग हुआ था और इसी याद में प्रतिवर्ष 22 मार्च को बिहार दिवस के रूप में मनाया जाता है। और इसकी जो शुरुआत हुई थी, आपको बता दूं कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा इसका शुरुआत किया गया था। ये पहली बार 2010 में मनाया गया था, तो 2010 से अभी तक लगातार 22 मार्च को बिहार दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये ध्यान रखिएगा, ये महत्वपूर्ण फैक्ट है। इसकी शुरुआत नीतीश कुमार जी के द्वारा किया गया था और ये पहली बार 2010 में मनाया गया था। और इस वर्ष का जो स्थापना दिवस है 109वां स्थापना दिवस है। चलिए उसके बाद बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। हाल ही में आयुष्मान भारत योजना के तहत देश में कितने हजार स्वास्थ्य और आरोग्य केंद्र स्थापित किए गए हैं? प्रश्न काफी अच्छा है कि हाल ही में आयुष्मान भारत योजना के तहत देश में कितने हजार स्वास्थ्य और आरोग्य केंद्र स्थापित किए गए हैं? इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सत्तर हजार मतलब केंद्र स्थापित किए गए हैं। आयुष्मान भारत योजना के तहत देश में सत्तर हजार स्वास्थ्य और आरोग्य केंद्र स्थापित किए गए हैं। यहाँ पे बात आई है आयुष्मान भारत योजना की, यहाँ से प्रश्न बनते हैं अक्सर, तो इसके बारे में आइए मैं आपको डिटेल में बताता हूँ ये आखिर है क्या। ठीक है, तो आयुष्मान भारत योजना, इसे ही प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना भी कहा जाता है, जो कि भारत सरकार की एक स्वास्थ्य सेवा योजना है, जिसे 1 अप्रैल 2018 को पूरे भारत में लागू किया गया था। ठीक है, 2018 के बजट सत्र में वित्त मंत्री अरुण जेटली ने इस योजना की घोषणा किया था। ये ध्यान रखना है, इस योजना की घोषणा 2018 के बजट सत्र में वित्त मंत्री अरुण जेटली के द्वारा किया गया था और इसकी जो शुरुआत हुई थी पूरे भारत में ये 1 अप्रैल 2018 से की गई थी। ठीक है, और इस योजना का उद्देश्य आर्थिक रूप से कमजोर लोगों यानी कि जो बीपीएल धारक लोग हैं तो उन लोगों को स्वास्थ्य बीमा मुहैया कराना। बेसिकली ये जो है ये स्वास्थ्य बीमा है और इसके बारे में इसके अंतर्गत आने वाले प्रत्येक परिवार को 5 लाख तक का कैश रहित यानी कैशलेस स्वास्थ्य बीमा उपलब्ध कराया जाता है। तो मैंने आपको बताया कि ये एक प्रकार का स्वास्थ्य बीमा है जो कि जिसके अंतर्गत 5 लाख रुपए तक का यहाँ पर कैश रहित स्वास्थ्य बीमा उपलब्ध कराया जाता है। ठीक है, और ये जो कार्य करती है ये स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के अधीन कार्य करती है और इसमें जो प्रमुख हैं ये है नरेंद्र मोदी। इसकी जो गठन हुआ था, इसकी जो स्थापना हुई थी या इसकी जो शुरुआत हुई थी ये 1 अप्रैल 2018 से हुई थी, ये मैं आपको बता चुका हूँ। और इसका जो बजट है ये है 2000 करोड़ रुपये का। ठीक है, तो इतनी सारी महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन आपको ध्यान रखना है। चलिए, ये इसका लोगो है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना का, इसे भी ध्यान रखें। चलिए इसके बाद बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने हाल ही में महिला योद्धाओं के नाम पर पीएसी महिला बटालियन स्थापित करने की घोषणा की है? निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने हाल ही में महिला योद्धाओं के नाम पर पीएसी महिला बटालियन स्थापित करने की घोषणा की है? तो ये जो घोषणा किया गया है ये उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा भी हाल ही में किया गया। हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने 3 महिला योद्धाओं के नाम पर 3 प्रोविंशियल आर्म्ड कांस्टेबुलरी महिला बटालियन स्थापित करने की घोषणा की गई है। ये 3 महिलाएं हैं रानी अवंतीबाई, उदा देवी और झलकारी बाई। ये तीनों के नाम पर ही पीएसी महिला बटालियन स्थापित करने की घोषणा उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा भी हाल ही में किया गया है। ये भी काफी अच्छा प्रश्न है। चलिए, यहाँ पे बात आई है उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश से रिलेटेड महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन को देख लेते हैं। ये मैप में उत्तर प्रदेश है और ये बिहार है, ठीक है, ये ध्यान रखिए। अब यहाँ पे उत्तर प्रदेश भारत का एक राज्य है, ये आप जानते हैं, और यह भारत में सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य है। आप सभी बात जानते हैं, भारत का सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य उत्तर प्रदेश है, ठीक है। और साथ ही यह दुनिया में सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश उपखंड भी है, यानी कि देश का खंड जो है, मतलब किसी भी देश में जो कोई खंड होता है, आप कह सकते हैं एक राज्य श्रेणी में अगर मान के चलें तो सबसे ज़्यादा मतलब कि जनसंख्या वाला ये देश उपखंड है, ठीक है। जो देश है जो राज्य में बटा होता है या राज्यों को ही खंड भी कहा जा सकता है, ठीक है। तो किसी भी मतलब दुनिया में जो जनसंख्या के आधार पर देखा जाए तो ये सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश उपखंड है, ये ध्यान रखिएगा। और यह 1 अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस को ब्रिटिश शासन के दौरान संयुक्त प्रांत आगरा व अवध के रूप में स्थापित किया गया था, जो कि ब्रिटिश शासनकाल में इसे यूनाइटेड प्रोविंस कहा जाता था, जो कि 1950 में बदलकर उत्तर प्रदेश हो गया। उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ, जो कि राज्य का सबसे बड़ा शहर है। उत्तर प्रदेश में 75 जिले हैं और यहाँ की जो राज्यपाल है यह आनंदीबेन पटेल, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य और दिनेश प्रसाद सॉरी दिनेश शर्मा है। और यहाँ के जो पुलिस महानिदेशक है वर्तमान में ये है हितेश चंद्र अवस्थी। इतनी सारी महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन आपको उत्तर प्रदेश से याद रखनी है। चलिए उसके बाद बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। हाल ही में एक रिपोर्ट के मुताबिक बिहार में कितने लाख पियक्कड़ यानी कि नशा करने के आदि मतलब मौजूद हैं। एक रिपोर्ट में ये बताया गया, अभी हाल ही में ये रिपोर्ट प्रस्तुत किया गया, उसमें बताया गया कि बिहार में कितने लाख पियक्कड़ हैं, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दस लाख पियक्कड़ है। हाल ही में एक रिपोर्ट में यह पता लगाया गया कि वर्तमान में बिहार में लगभग दस लाख पियक्कड़ हैं, इनमें से पचपन हजार से अधिक ऐसे महिलाएं शामिल हैं। ऐसे में मतलब कि दस लाख में से पचपन हजार महिलाएं भी शामिल हैं जो कि पियक्कड़ की श्रेणी में है। एक रिपोर्ट में ये बातें सामने निकल कर आई है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे इस प्रश्न का सही उत्तर है। महिलाएं किसी भी चीज में पीछे नहीं है। यहाँ भी देखिएगा ये आंकड़ा आने वाले समय में बराबरी का होगा, फिफ्टी फिफ्टी होगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए उसके बाद बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे, सातवें नंबर प्रश्न पे। निम्नलिखित में से किस देश ने हाल ही में तैरने वाला फाइव स्टार होटल बनाने की योजना बनाई है जो खुद बिजली का उत्पादन भी करेगा? अच्छा प्रश्न है कि किस देश ने हाल ही में तैरने वाला फाइव स्टार होटल बनाने की योजना बनाई है जो खुद ही बिजली का उत्पादन भी करेगा? तो ये जो शुरू किया गया है तो इसका सही उत्तर होगा कतर। हाल ही में कतर, कतर में Harry attack architecture, architecture design company ने एक तैरने वाली फाइव स्टार होटल का डिजाइन तैयार किया है। यह होटल खुद ही रोटेट होकर अपने लिए बिजली का उत्पादन भी करेगा, ठीक है। तो ये भी हाल ही में मतलब ये जो किया गया है ये कतर के द्वारा किया गया है, ये डिजाइन तैयार किया गया है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, कतर। चलिए उसके बाद बढ़ते हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं जो हमारा पेड कोर्स चलता है इस चैनल के माध्यम से, बेसिकली ये आपके बीपीएससी जो कि 67वीं बीपीएससी और बीपीएससी cdpo के लिए होता है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको एक बार डिटेल में बता दूं कि अगर आप ये पेड कोर्स को ज्वाइन करते हैं, बेसिकली यहाँ पे दो तरह के आपको मेंबरशिप देखने को मिलेगा। पहला मेंबरशिप में आपको ये फायदा मिलेंगे, यहाँ पर आपको टेस्ट सीरीज अवेलेबल होगा और मंथली current affairs होगा, जिसमें कि बिहार current affairs, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं सहित सभी चीजें मिलेगी। और यहाँ पे बिहार जीके का आपको संपूर्ण यहाँ पे तैयार किया जाएगा। सभी मतलब जो भी प्रश्न बिहार जीके से बन सकते हैं, यहाँ पर आपको प्रश्न का पीडीएफ आपको दो वॉल्यूम में प्रोवाइड किया जाएगा, जो कि यहाँ पे प्रश्नों की संख्या काफी ज्यादा अधिक होगी। अगर आप इसे पढ़ लेंगे तो आपको बिहार जीके से कोई भी प्रश्न दोबारा पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। और इसके अलावा यहाँ पे आपको बीपीएससी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी देखने को मिलेगा और साथ ही बिहार करंट अफेयर्स जो कि 2020 वाला था ये भी आपको दिया जाएगा। इसमें कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न ऐसे बनते हैं जो आने वाले समय में भी आपके लिए उपयोगी होंगे, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे प्राचीन इतिहास और संपूर्ण विश्व इतिहास का भी आपको पीडीएफ दिया जाएगा। इसके अलावा और भी कई सारे पीडीएफ है जो यहाँ पे मैंने नहीं लिखा है, वो सभी पीडीएफ आपको यहाँ पर paid group के अंतर्गत दिया जाएगा। ये paid group का जो फी है ये थ्री नाइन्टी नाइन रुपया है, ये एक साल के लिए है। अगर आप आपसे ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस चैनल के डिस्क्रिप्शन में तमाम जानकारियाँ लिखी गई हैं। लेकिन यहाँ पे बात आती है कि कोई बहुत लोग ऐसे हैं, आप लोग डिमांड कर रहे थे कि सर current affairs के लिए कुछ मतलब अलग से प्लान बनाइए कि जो टेस्ट सीरीज नहीं लेता है वो सिर्फ current affairs लेना चाहते हैं, तो उनके लिए मैंने बहुत दिनों से नोटिस कर रहा था कि बहुत सारे लोग आप लोग कॉल भी कर रहे थे, मैसेज भी मेरे व्हाट्सएप पे आया था, तो उसके लिए एक अलग से प्लान तैयार किया गया है current affairs का मेंबरशिप, ठीक है। ये आपको कैसे लेना है, इसमें बेसिकली दो तरह से ये कार्य करेगा। इसके अंतर्गत सिर्फ current affairs की मासिक पत्रिका यानी पीडीएफ पूरे एक साल तक मिलेगी, यानी कि इकतीस दिसंबर 2021 तक। ये हो गई क्या कि आपको मतलब मंथली current affairs आपको मिलेगा, जिसमें कि बिहार का current affairs होगा, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं सहित विश्लेषण सहित ये पीडीएफ आपको दिया जाएगा, जिसका प्रिंट आउट निकाल के अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। ये मेरा आपसे वादा है कि आपको current affairs कहीं से भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं होगी। पिछले वर्ष जो मैंने current affairs जारी किया था उसका पीडीएफ एकदम से यहाँ पर आप चैनल पर जाइए, वो मैंने अभी फ्री कर दिया है, आप वहाँ पर जाके देख सकते हैं। और BPSC एग्जाम जो हुआ था वो एग्जाम से आप मैच करा सकते हैं कि देखिए यहाँ पे कितने सारे प्रश्न इस मतलब ये पीडीएफ से मैच किया है, ठीक है। तो ये वाला जो है ये दो तरह से कार्य कर रहा है। तो मैंने आपको बताया कि अगर आप इसे मेंबरशिप लेते हैं एक साल के लिए तो आपको एक सौ इक्यावन रुपये पे करने होंगे, ठीक है। लेकिन अगर आप इसे मतलब कि एक सेकंड मैं आपको बता दूं कि ये जो वीडियो आप देख रहे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन से भी इसे परचेज किया जा सकता है, ठीक है। जो लोग इसे ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं ये, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन से भी इसे परचेज कर सकते हैं, वहाँ इसका लिंक ऑलरेडी अवेलेबल रहता है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा। तो अभी जो हम लोग देख रहे हैं ये मार्च महीने का current affairs देख रहे हैं, तो जनवरी और फरवरी महीने का current affairs का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी दिया गया है, आप वहाँ से जाके इसे खरीद सकते हैं। देखिए मेंबरशिप लेने का फायदा ये होगा कि आपको टैक्स नहीं देना होगा। जब आप लिंक से परचेज करेंगे तो वहाँ पर आपको कुछ एडिशनल चार्ज भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो एडिशनल चार्ज से बचने के लिए आप मेंबरशिप ले सकते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि हाल ही में आधी आबादी को आरक्षण देने वाला तथा सरकारी नौकरियों में 33% सीटें सुरक्षित करने वाला देश का पहला राज्य निम्नलिखित में से कौन बन गया है? हाल ही में आधी आबादी को आरक्षण देने वाला तथा सरकारी नौकरियों में 33% सीटें सुरक्षित करने वाला देश का पहला राज्य निम्नलिखित में से कौन बन गया है? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा ये हो जाएगा अपना बिहार। हाल ही में बिहार राज्य के आधी आबादी को आरक्षण तथा सरकारी नौकरियों में 33% सीटें सुरक्षित करने वाला देश का पहला राज्य बना है बिहार। ये आपको ध्यान रखना है, काफी ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इसका सही उत्तर होगा बिहार। उसके बाद अगला प्रश्न है कि प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड फॉरेस्ट डे कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस जो मनाया जाता है ये 21 मार्च को मनाया जाता है। आपको बता दूं कि हाल ही में 21 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस मनाया गया है और इसको मनाने की शुरुआत जो हुई थी 2012 से हुई थी। 2012 से खाद्य और कृषि संगठन तथा संयुक्त राष्ट्र द्वारा मतलब इसकी शुरुआत की गई थी। इसका उद्देश्य वनों के महत्व एवं योगदान के बारे में समुदा-, समुदायों में जागरूकता पैदा करना है। ये भी ध्यान रखिए, इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य यह है कि वनों के महत्व व योगदान के बारे में समुदायों में जागरूकता पैदा करना, ठीक है। इसकी शुरुआत जो की गई थी ये खाद्य और कृषि संगठन तथा संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा मदद से ये 2012 से शुरू किया गया था। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए इसका सही उत्तर हो जाएगा 21 मार्च। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में आठवां बिहार उद्यमिता सम्मेलन को निम्नलिखित में से किसने संबोधित किया है? हाल ही में आठवां बिहार उद्यमिता सम्मेलन को निम्नलिखित में से किसने संबोधित किया है? तो ये जो संबोधित किया है इसके अमरेंद्र प्रताप सिंह के द्वारा ये संबोधित किया गया। हाल ही में कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने आठवां बिहार उद्यमिता सम्मेलन को संबोधित किया संबोधित किया तथा उन्होंने कृषि तकनीक के उपयोग पर बल देते हुए कृषि से बेरोजगारी दूर करने का एक सफल उपाय बताया है। ये ध्यान रखिएगा, ये अभी बिहार सरकार के कृषि मंत्री हैं अमरेंद्र प्रताप सिंह। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। इन्होंने ही अभी हाल ही में बिहार के उद्यमिता सम्मेलन, जो कि आठवां बिहार उद्यमिता सम्मेलन था, इन्हें संबोधित किया। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही उत्तर होगा, अमरेंद्र प्रताप सिंह। अगला प्रश्न है, हाल ही में विश्व जल दिवस कब मनाया गया है? विश्व जल दिवस कब मनाया गया? इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो 22 मार्च को अभी मैंने कुछ देर पहले ही आपसे पूछा था प्रश्न, हालांकि तो अभी हाल ही में 22 मार्च को जल दिवस मनाया गया है। इसका उद्देश्य जल के महत्व पर प्रकाश डालना है। इस वर्ष विश्व जल दिवस की थीम है वैल्यूइंग वाटर, जिसका लक्ष्य लोगों को पानी का महत्व को समझाना है। ये ध्यान रखिएगा, 22 मार्च को प्रत्येक वर्ष विश्व जल दिवस मनाया जाता है और 22 मार्च को भी बिहार राज्य का स्थापना दिवस मनाया जाता है, जो कि 109वां स्थापना दिवस अभी मनाया गया है अभी हाल ही में, ठीक है। उसके बाद बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है कि हाल ही में निम्नलिखित में से किन दो राज्यों के मुख्यमंत्रियों के बीच केन बेतवा संपर्क परियोजना लागू करने की सम, लागू करने संबंधी समझौता पर हस्ताक्षर हुआ है? किन दो राज्यों के बीच केन बेतवा केन बेतवा संपर्क परियोजना लागू करने संबंधी समझौता पर हस्ताक्षर हुआ है, किन दो राज्यों के मुख्यमंत्रियों के बीच? इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश। यहाँ पे गलती से, चलिए, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्रियों के बीच ये भी हाल ही में समझौता हुआ है। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उपस्थिति में विश्व जल दिवस के अवसर पर मध्य प्रदेश तथा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्रियों के बीच केन बेतवा संपर्क परियोजना लागू करने संबंधी समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुआ है। ये ध्यान रखिएगा, ये उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के बीच समझौता हुआ है। चलिए इसके बाद अगला प्रश्न है, हाल ही में मुजरा आंदोलन की वर्षगांठ कब मनाई गई है? हाल ही में मुजरा आंदोलन की वर्षगांठ कब मनाई गई है? तो ये 19 मार्च को मनाई गई है। शहीदों को श्रद्धांजलि देने और मुजरा आंदोलन के सेनानियों को याद करने के लिए प्रतिवर्ष 19 मार्च को मुजरा आंदोलन की वर्षगांठ मनाई जाती है। यह आंदोलन पटियाला पंजाब के अंतर्गत अंग्रेजों से देश की आज़ादी और भूमिहीन किसानों का संगठित प्रतिरोध आंदोलन था। ये आपको ध्यान रखना है। बेसिकली ये पंजाब में ये आंदोलन चला था। इसकी मतलब वर्षगांठ जो मनाई जाती है ये 19 मार्च को मनाई जाती है मुजरा आंदोलन की, ठीक है। आप इसे ध्यान रखिए। अब यहाँ पे बढ़ते हैं आज के इस वीडियो के प्रश्न की ओर। ये प्रश्न काफी अच्छा है। ये प्रश्न ऑलरेडी मैं आपको कल वाले वीडियो में बता चुका हूँ। प्रत्येक वर्ष विश्व गौरैया दिवस कब मनाया जाता है? चूंकि गौरैया बिहार का राजकीय पक्षी है तो आपको ये बात याद रखना चाहिए कि विश्व गौरैया दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है। आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि ये whatsapp number पे आप मैसेज करें अगर आप ज्वाइन करने के इच्छुक हैं। जो चीज़ें मैंने आपको बताई, pre21 लिख के हमें मैसेज कीजिएगा। आप चाहें तो इस पर डायरेक्टली कॉल भी कर सकते हैं। अच्छा ये होगा कि आप डायरेक्टली हमें कॉल करें या फिर मैसेज, दोनों कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। आप हमें इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं, सभी जगह आपको रिप्लाई मिलेगा, ठीक है। और इसकी जो फी है ये तीन सौ निन्यानवे रुपये है और ये वन टाइम पेमेंट है जो कि टेस्ट सीरीज के लिए है, बीपीएससी और cdpo के लिए। इसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी जानकारी दे दिया है, ठीक है। तो इस वीडियो से अगर आपको हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल पे पहली बार विजिट किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मैं आपसे कहता हूं, अगर आपको वीडियो से अगर हेल्प मिलती है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ के कि वीडियो को लाइक कीजिए। इससे ये होगा कि यूट्यूब हमारे वीडियो को और भी रिकमेंड करते हैं और भी व्यूअर आएंगे तो चैनल का मतलब वैल्यू और भी बढ़ेगा, तो आपको भी वीडियो देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगेगी। तो ये चीज़ों को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे कोई चीज़ शिकायत हो, जो मैंने ये current affairs का जो अलग से ये क्या है, देखिए यहाँ पे मैं एक चीज़ क्लियर कर दूँ, जो लोग मेंबरशिप प्लान लेंगे उसको current affairs उसमें ही मिलता रहेगा, लेकिन जो सिर्फ current affairs लेना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पे मैंने बताया था और इसके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको इसी whatsapp number पर मिलेगा, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और अपनी पढ़ाई के जारी रखें, ठीक है। धन्यवाद।